सुप्रभात, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे, मैं हूँ प्रीति सिंह। आइए शुरुआत करते हैं मुख्य समाचारों के साथ। गोवा के मुख्यमंत्री और पूर्व रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर को आज शाम दी जाएगी अंतिम विदाई। पूरे राजकीय सम्मान के साथ होगा अंतिम संस्कार। दिवंगत नेता के सम्मान में राष्ट्रीय शोक, आधा झुका रहेगा राष्ट्रीय ध्वज। गोवा में सात दिन का राजकीय शोक। सादगी के प्रतीक मनोहर पर्रिकर के निधन पर देश भर में शोक की लहर। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने जताया गहरा दुख, कहा पीढ़ियों तक रहेंगे याद। विनम्र स्वभाव और सादगी के लिए हमेशा याद रहेंगे पर्रिकर। लोकसभा चुनाव के पहले चरण के लिए अधिसूचना के साथ ही आज से शुरू होगी नामांकन की प्रक्रिया। पहले चरण में 20 राज्यों की इक्यानवे सीटों के लिए 11 अप्रैल को मतदान। आंध्र प्रदेश, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश विधानसभा की सभी सीटों और ओडिशा के 28 सीटों के लिए भी आज से नामांकन। आंध्र प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी की 123 उम्मीदवारों की पहली सूची जारी। वाईएसआर कांग्रेस ने भी सभी सीटों के लिए जारी की उम्मीदवारों की सूची। विधानसभा की सभी 175 सीटों के लिए 11 अप्रैल को वोटिंग। और अबू धाबी स्पेशल ओलंपिक खेलों में भारत का शानदार प्रदर्शन। अब तक 55 स्वर्ण के साथ कुल एक सौ छियासठ पदक। रोलर स्केटर्स, तैराकी और पावर लिफ्टिंग में भारतीय खिलाड़ियों का दिखा दम। बेदाग छवि और जनप्रिय नेता मनोहर पर्रिकर हमारे बीच नहीं रहे। उनके निधन पर पूरे देश में शोक की लहर है। गोवा के मुख्यमंत्री और पूर्व रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर को आज शाम पांच बजे अंतिम विदाई दी जाएगी। उनका पूरे राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया जाएगा। दिवंगत नेता के सम्मान में आज देश भर में राष्ट्रीय शोक है।
उनके सम्मान में राष्ट्रीय ध्वज आधा झुका रहेगा। गोवा में भी सात दिन के राजकीय शोक का ऐलान किया गया है। उनका पार्थिव शरीर अब से कुछ देर बाद साढ़े नौ बजे पणजी में बीजेपी मुख्यालय में रखा जाएगा। सुबह साढ़े दस बजे मनोहर पर्रिकर के पार्थिव शरीर को कला अकादमी लाया जाएगा, जहां शाम चार बजे तक आम लोग अपने नेता को श्रद्धांजलि दे सकेंगे। शाम चार बजे कला अकादमी से मीरामार तक उनकी अंतिम यात्रा निकलेगी और शाम पांच बजे पूरे राजकीय सम्मान के साथ उन्हें अंतिम विदाई दी जाएगी। इस मौके पर केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह समेत कई हस्तियां शामिल होंगी। आज सुबह करीब ग्यारह बजे उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए केंद्रीय कैबिनेट की बैठक बुलाई गई है। पूर्व रक्षा मंत्री और गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर के निधन के बाद केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक समेत आज होने वाले बीजेपी के सभी आधिकारिक कार्यक्रम रद्द कर दिए गए हैं। सादगी के प्रतीक मनोहर पर्रिकर का लंबी बीमारी के बाद कल देर शाम निधन हो गया। चार बार गोवा के मुख्यमंत्री रहे तिरसठ साल के पर्रिकर लंबे समय से कैंसर से जूझ रहे थे। उनका इलाज अमेरिका के अलावा दिल्ली स्थित एम्स और मुंबई के एक निजी अस्पताल में चल रहा था। वो आईआईटी से पास पहले इंजीनियर थे जो किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री बने। मनोहर पर्रिकर की शख्सियत सबसे जुदा थी। वो एक कुशल रणनीतिकार थे और अपने सिद्धांतों पर अडिग रहने वाले इंसान थे। काम के प्रति उनके समर्पण का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि बीमारी से पीड़ित रहने के बावजूद वो अंतिम समय तक देश और गोवा की सेवा करते रहे। गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर के निधन पर देश भर में शोक की लहर है। उनके निधन पर राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री समेत राजनीतिक हस्तियों ने गहरा शोक जताया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने ट्वीट किया कि मनोहर पर्रिकर ने दृढ़ता और गरिमा के साथ अपनी बीमारी का सामना किया। सार्वजनिक जीवन में सत्यनिष्ठा और समर्पण के प्रतीक रहे पर्रिकर ने गोवा की और भारत की जो सेवा की है वो हमेशा याद रखी जाएगी। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने मनोहर पर्रिकर के निधन पर शोक व्यक्त किया है। उपराष्ट्रपति ने ट्वीट किया कि पर्रिकर के निधन से सामान्य रूप से राष्ट्र और विशेष रूप से गोवा ने अपने चहेते पुत्र को खो दिया। उपराष्ट्रपति ने पर्रिकर के परिवार के प्रति संवेदना प्रकट की है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करते हुए कहा कि मनोहर पर्रिकर एक अद्वितीय नेता थे, एक सच्चे देशभक्त और असाधारण प्रशासक। वो सभी की प्रशंसा करते थे। राष्ट्र के प्रति उनकी त्रुटिहीन सेवा को पीढ़ियों याद किया जाएगा। उनके निधन से गहरा दुख हुआ। प्रधानमंत्री ने अपने दूसरे ट्वीट में कहा कि मनोहर पर्रिकर आधुनिक गोवा के निर्माता थे। अपने मिलनसार व्यक्तित्व और सुलभ स्वभाव की बदौलत वो कई साल तक राज्य के पसंदीदा नेता बने रहे। उनकी जन समर्थक नीतियों ने गोवा को प्रगति की उल्लेखनीय ऊंचाइयों को सुनिश्चित किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि देश भारत के रक्षा मंत्री के रूप में उनके कार्यकाल के लिए मनोहर पर्रिकर का सदा आभारी रहेगा। जब वो रक्षा मंत्री थे तब भारत ने कई फैसले देखे जिन्होंने भारत की सुरक्षा क्षमताओं को बढ़ाया, स्वदेशी रक्षा उत्पादन को बढ़ाया और पूर्व सैनिकों के जीवन को बेहतर बनाया। शोक प्रकट किया। लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन ने मनोहर पर्रिकर के निधन पर शोक प्रकट किया। उन्होंने ट्वीट किया कि ऊर्जावान, ईमानदार, कर्मठ व्यक्तित्व को सादगी, सच्चाई, सोच, संकल्प, सतत कार्यों के लिए हमेशा याद किया जाएगा। रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन ने मनोहर पर्रिकर के निधन पर ट्वीट किया कि उनसे बहुत कुछ सीखा है। वो निष्कपट, ईमानदार और संवेदनशील राजनीतिक कार्यकर्ता थे। वो सरल और जमीन से जुड़े थे। रक्षा मंत्री के तौर पर सशस्त्र बलों को आधुनिक और ताकतवर बनाने में उनका योगदान अद्वितीय है। केंद्रीय मंत्री अरुण जेटली ने मनोहर पर्रिकर के निधन पर शोक जताते हुए ट्वीट किया कि मनोहर पर्रिकर के निधन की खबर सुनकर बहुत दुख हुआ। उन लोगों के चहेते थे, हम सभी उन्हें बहुत याद करेंगे। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने शोक व्यक्त करते हुए कहा कि मनोहर पर्रिकर जी के देहांत का समाचार सुनकर बहुत दुख हुआ। उन्होंने लिखा कि उनके लिए तो वो भाई की तरह थे, इसलिए उनका निधन व्यक्तिगत क्षति है। इसके अलावा कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने मनोहर पर्रिकर के निधन पर शोक जताते हुए उन्हें गोवा का चहेता बताया। उन्होंने कहा कि पार्टीवार राजनीति से ऊपर उठकर सभी लोग पर्रिकर का मान सम्मान करते थे और बड़े साहस से वो एक साल तक बीमारी से लड़ते रहे। वो गोवा के सबसे लोकप्रिय बेटों में से एक थे। दुख की इस घड़ी में मेरी संवेदनाएं उनके परिजनों के साथ हैं।
वहीं बीएसपी प्रमुख मायावती ने कहा कि गोवा के मुख्यमंत्री और पूर्व रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर के निधन की खबर अति दुखद है। अखिलेश यादव ने कहा कि मनोहर पर्रिकर का जाना दुखद है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने ट्वीट किया कि गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर जी के निधन से दुखी हूं। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू ने ट्वीट किया कि गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर के निधन से बहुत दुख हुआ है। गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर के निधन पर शोक जताते हुए बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने कहा कि भारत ने एक सच्चा देशभक्त खो दिया, जिसका पूरा जीवन राष्ट्र और सिद्धांतों को समर्पित था। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि उन्होंने बड़ी लगन के साथ देश और गोवा की सेवा की। नेता प्रतिपक्ष राज्यसभा गुलाम नबी आजाद समेत कई और हस्तियों ने मनोहर पर्रिकर के निधन पर गहरा दुख जताया है।
मनोहर पर्रिकर जी का हम सब के बीच में न रहना न केवल भारतीय जनता पार्टी के लिए, देश के सार्वजनिक जीवन के लिए अपूर्णीय क्षति है। बचपन से एक कार्यकर्ता के नाते नीचे से काम करते करते राष्ट्रभक्ति के संस्कार के साथ मृत्यु पर्यंत सार्वजनिक जीवन में अनेक बड़े बड़े पदों पर रहने के बावजूद भी निष्कलंक जीवन रहा।
उनका राजनीतिक जीवन पूरी तरह से सादगी से भरा हुआ था और कुछ मूल्यों के प्रति वह पूरे जीवन भर पूरी तरह से प्रतिबद्ध रहे हैं और एक फर्म कन्विक्शन के एक ऐसे नेता थे, दृढ़ इच्छा शक्ति वाले नेता के रूप में उनकी एक मान्यता थी। और देखा होगा कि जीवन के अंतिम क्षणों तक बराबर अपने को उन्होंने सक्रिय बनाए रखने की कोशिश की।
शरीफ आदमी थे, चाहे वो दूसरी विचारधारा के थे, लेकिन व्यक्तिगत तौर पर वो अच्छे थे और अच्छे पार्लियामेंटेरियन थे। उनकी इस अचानक मौत से सभी को दुख हुआ है और मेरी पूर्ण सहानुभूति उनके पूरे परिवार के साथ।
कई मायनों में एक आइडियल पर्सन थे, एक इतने बड़े राजनीतिक हस्ती जो देश की रक्षा मंत्री रहा हो, जो गोवा की लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहा हो और कभी प्लेन में जाए बाजू की व्यक्ति को पता भी ना चले कौन साथ में जा रहा है।
वो एक अच्छे व्यक्ति थे और अपनी एक छाप गोवा में रखे थे और वो डिफेंस मिनिस्टर के नाते भी बहुत अपने विचार अलग रखे, चाहे वो को, को, कोई भी डिफेंस का मैटर हो, बड़े संजीदगी से उसको सुलझाने की कोशिश करते थे।
उन्हीं के कार्य और कर्तृत्व के कारण गोवा में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी। बाद में पार्टी के आदेश के अनुसार उन्होंने संरक्षण मंत्री पद की भी जिम्मेदारी ली और जब पार्टी ने आदेश दिया तो फिर से वो गोवा के मुख्यमंत्री बने। उनका जीवन बहुत ही सादगीपूर्ण था। पार्टी के विचारों के प्रति कटिबद्धता, समर्पितता, ये उनकी विशेषता थी।
कैंसर की बीमारी जब डॉक्टर ने आगे कोई उपाय नहीं है ऐसा बताने के बाद भी लगातार काम करते रहना, और पिछले महीने में हमारे एनआईटी का शिलान्यास उनके घर में ही हमने किया और तब भी उनके जज्बे को सलाम करने के लिए मैं गया था।
आज हम सबने एक महान नेता को जरूर खोया है, साथ में एक बहुत अच्छे इंसान को भी खोया है और ऐसी क्षति भरने के लिए मुझे लगता है बहुत आसान नहीं होगा।
ये बहुत ज़रूरी है कि भारत की राजनीति में मनोहर पर्रिकर ऐसे लोग और हों। आईआईटी मुंबई के एक बहुत ही प्रभावी ग्रेजुएट इंजीनियर, विचारधारा के प्रति समर्पित, बहुत ही योग्य प्रशासक, कड़े फैसले लेने की क्षमता, लेकिन सहजता, सादगी और पूर्ण ईमानदारी।
उन्होंने लगातार लोगों के लिए जो काम किया है, मैं ऐसा मानता हूँ कि उसके कारण गोवा की और देश की राजनीति में एक उनकी अलग छवि हम सबने देखी। ये व्यक्ति भारत माँ का सच्चा सपूत था।
और फिलहाल ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता पंचानन मिश्रा इस समय फोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। पंचानन, मनोहर पर्रिकर का आज पूरे राज्य के सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया जाएगा और दिवंगत नेता के सम्मान में आज देश भर में राष्ट्रीय शोक है। खास लोगों के साथ साथ बड़ी संख्या में आम लोग भी उनके अंतिम दर्शन करने के इच्छुक हैं। किस तरह से आज पूरा कार्यक्रम रहेगा?
ये दुखद समाचार कल ही में उनका लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया और आज संस्कार यहाँ गोवा में किया जा रहा है और दस बजे दिल्ली में अभी प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में, जहाँ पर मनोहर पर्रिकर को जैसे को पता है कि राष्ट्रीय शोक घोषित किया गया है, झंडा झुका दिया गया है। गोवा में भी राष्ट्रीय, गोवा में भी राजकीय शोक है और इसके बाद तमाम जो अलग अलग पार्टियों से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का खुद का कार्यक्रम सुनने में आ रहा है कि वो गोवा जाएंगे।
की बहुत अब याद हो कि पिछले दो तीन महीनों में मनोहर पर्रिकर की वो तस्वीरें आती थी जब वो बीमारी की अवस्था में भी उस पाइप को लगाए हुए और वो तमाम सरकारी काम कर रहे थे, कहीं शिलान्यास कर रहे थे या फिर कहीं बैठक कर रहे थे। उस तस्वीर को देखकर पूरे देश भर ये बात पर्रिकर किस तरह सादगी अपने काम के लिए उनको अंदाजा बात का चिकित्सकों ने दिया था ये कैंसर की बीमारी है, ये अवस्था में। तो इस आते हुए भी बहुत राहत के साथ मनोहर पर्रिकर की वो तस्वीरें हमने देखी हैं और वो याद दिलाती हैं जैसा शाह के सभी दलों को ले।
अंतिम संस्कार किया जाएगा और दिवंगत नेता के सम्मान में आज देश भर में राष्ट्रीय शोक है और आज चार बजे कला अकेडमी से मीरामार तक उनकी अंतिम यात्रा निकाली जाएगी और शाम पाँच बजे पूरे राज के सम्मान के साथ मनोहर पर्रिकर को अंतिम विदाई दी जाएगी। आइए एक नजर डालते हैं मनोहर पर्रिकर के राजनीतिक सफर पर।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रचारक से देश के रक्षा मंत्री और गोवा के मुख्यमंत्री पद तक पहुँचे मनोहर पर्रिकर की छवि एक सीधे सादे सामान्य व्यक्ति की रही है। उनकी शख्सियत सबसे जुदा थी। मुख्यमंत्री बनने के बाद भी पर्रिकर नहीं बदले, जिससे वो जनमानस के चहेते बने रहे। उनकी लोकप्रियता न सिर्फ राज्य बल्कि देश भर में फैल गई। उनकी पोशाक साधारण होती थी और हमेशा उनके पैरों में रहने वाले ट्रेडमार्क चप्पल ने उनके व्यक्तित्व को बुलंद किया। उन्होंने व्यक्तिगत हैसियत से आदर्श पेश कर राजनीति के प्रति जनता का भरोसा जगाया और पर्रिकर उनके नायक बन गए।
हांव मनोहर पर्रीकार देवाची सोपूत घेता की कायद्या वरवीं स्थापीत जाला अशा भारतीय संविधाना विशीं हांव खरेली श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलो.
13 दिसंबर 1955 को जन्मे पर्रिकर ने संघ के प्रचारक के रूप में अपना राजनीतिक करियर शुरू किया। आईआईटी बंबई से इंजीनियरिंग में स्नातक करने के बाद जीवन भर संघ से जुड़े रहे। मनोहर पर्रिकर ने चुनावी राजनीति में उन्नीस सौ चौरानवे में कदम रखा, जब उन्होंने पणजी विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से बीजेपी के टिकट पर चुनाव जीता। वो जून से नवंबर 1999 तक गोवा विधानसभा में विपक्ष के नेता रहे। वो पहली बार 24 अक्टूबर 2000 में गोवा के मुख्यमंत्री बने, लेकिन उनका कार्यकाल केवल 27 फरवरी 2002 तक ही रहा। इसके बाद 5 जून 2002 को उन्हें फिर से चुना गया और उन्होंने मुख्यमंत्री के रूप में सेवाएँ दी। चार बीजेपी विधायकों के 29 जनवरी 2005 को इस्तीफा देने के बाद उनकी सरकार अल्पमत में आ गई। 2012 राज्य में पर्रिकर की लोकप्रियता की लहर लेकर आया और उन्होंने अपनी पार्टी को विधानसभा में 40 में से 21 सीटों पर जीत दिलाई। वो फिर से राज्य के मुख्यमंत्री बने।
बीजेपी की जीत की लय 2014 में भी बनी रही। साल 2014 के चुनावी अभियान के लिए बीजेपी की तरफ़ से प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के तौर पर नरेंद्र मोदी का नाम ज़ोर शोर से उठाने वाले लोगों में भी वो प्रमुख थे। गोवा में बीजेपी की नेशनल एग्जीक्यूटिव में मनोहर पर्रिकर ने नरेंद्र मोदी के नाम का प्रस्ताव रखा था। केंद्र में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में मंत्रिमंडल के शपथ ग्रहण के बाद, केंद्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में मंत्रिमंडल के शपथ ग्रहण करने के बाद पर्रिकर को नवंबर 2014 में रक्षा मंत्री का प्रभार दिया गया। तिरसठ साल के पर्रिकर ने नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाले मंत्रिमंडल में रक्षा मंत्री के तौर पर तीन साल सेवाएँ दी। 2014 से 17 तक भारत के रक्षा मंत्री के कार्यकाल के दौरान वो उत्तर प्रदेश से राज्यसभा के सांसद रहे। उन्होंने सेना के आधुनिकीकरण के लिए बेहतरीन काम किए। गोवा विधानसभा चुनाव में पार्टी के बहुमत हासिल नहीं कर पाने पर वो मार्च 2017 में राज्य लौटे और गोवा फॉरवर्ड पार्टी और एमजीपी जैसे दलों को गठबंधन सहयोगी बनाने में कामयाब रहे। राज्य में एक बार फिर उनकी सरकार बनी।
ताजे वा ताज्या लागीं उक्ती करचो ना.
फरवरी 2018 के बाद से उनकी तबीयत खराब रहने लगी। उन्हें तब इलाज के लिए मुंबई के लीलावती अस्पताल में भर्ती कराया गया। वो बीते साल मार्च के पहले सप्ताह में इलाज के लिए अमेरिका गए, जहाँ वो जून तक अस्पताल में रहे। बीमारी के बावजूद उनका जोश बरकरार रहा।
How is the Josh? How is the Josh? So I, I will transfer my Josh to you.
Parrikar को राज्य के ढांचागत विकास और शिक्षा के क्षेत्र में किए गए उनके प्रयासों और केंद्रीय रक्षा मंत्री के रूप में उनकी सक्रिय भूमिका के साथ ही 2004 में गोवा को अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव का आयोजन स्थल बनाने के प्रयासों के लिए एक लोकप्रिय नेता के रूप में हमेशा याद किया जाएगा।
और बुलेटिन में अब खबरें लोकसभा चुनाव से जुड़ी। लोकसभा चुनाव के लिए 11 अप्रैल को होने वाले प्रथम चरण के चुनाव के लिए आज से नामांकन प्रक्रिया शुरू होगी। इस चरण में 20 राज्यों की इक्यानवे लोकसभा सीटों पर मतदान होना है। इन सीटों पर नामांकन दाखिल करने की आखिरी तारीख 25 मार्च होगी। नामांकन पत्रों की जाँच अगले दिन यानी 26 मार्च को होगी। 28 मार्च नामांकन वापसी की आखिरी तारीख होगी। वहीं पहले चरण में 11 अप्रैल को 20 राज्यों की इक्यानवे सीटों पर मतदान होगा। जिन राज्यों पर वोटिंग होगी उनमें आंध्र प्रदेश की 25, तेलंगाना की 17, उत्तर प्रदेश की 8, महाराष्ट्र की 7, असम की 5, बिहार और उड़ीसा की 4-4, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर और मेघालय की दो दो सीटें, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप की एक एक सीटें शामिल हैं। सात चरणों में देश भर की लोकसभा सीटों पर वोट डाले जाएँगे और नतीजों का ऐलान 23 मई को होगा। इसके अलावा आंध्र प्रदेश विधानसभा की सभी 175, अरुणाचल प्रदेश की सभी 60, सिक्किम की सभी 32 और ओडिशा की एक में से 28 विधानसभा सीटों के लिए पहले चरण में 11 अप्रैल को मतदान होना है। इनके लिए भी आज ही अधिसूचना जारी होगी और चुनाव कार्यक्रम भी पहले चरण की लोकसभा सीटों के अनुरूप ही होंगे। लोकसभा के पहले चरण के साथ होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने आंध्र प्रदेश के लिए उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर दी है। बीजेपी ने आंध्र प्रदेश की 123 सीटों के लिए उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया है। 11 अप्रैल को आंध्र प्रदेश की सभी 175 सीटों के लिए विधानसभा चुनाव होने हैं। बीजेपी बाकी बची सीटों के लिए भी जल्द ही उम्मीदवारों के नाम का ऐलान करेगी। वहीं आंध्र मुख्य विपक्षी दल वाईएसआर कांग्रेस ने भी राज्य में 11 अप्रैल को होने वाले चुनाव के लिए लोकसभा और विधानसभा की सभी सीटों के लिए अपने उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी है। पार्टी ने लोकसभा की 25 सीटों में से 2014 में जीते सिर्फ़ दो उम्मीदवारों को दोबारा टिकट दिया है। वहीं बिहार में एनडीए गठबंधन ने आगामी लोकसभा चुनाव के लिए सीटों के बंटवारे पर फैसला ले लिया है। पटना में कल बीजेपी, जनता दल यूनाइटेड और लोक जनशक्ति पार्टी के संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसका ऐलान किया गया। राज्य में बीजेपी और जेडीयू दोनों 17-17 सीटों पर चुनाव लड़ेंगी, जबकि लोक जनशक्ति पार्टी बाकी बची छह सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेगी। इस बीच राज्य में औरंगाबाद, नवादा, गया और जमुई में लोकसभा चुनाव के पहले चरण के मतदान के लिए अधिसूचना आज जारी होगी। और गठबंधन के मोर्चे पर उत्तर प्रदेश के बाद अब पश्चिम बंगाल में भी कांग्रेस को झटका लगा है। यह कांग्रेस की सीट बंटवारे को लेकर सीपीएम की अगुवाई वाले वाम मोर्चा के साथ बातचीत नाकाम रही और इसके बाद कांग्रेस ने अकेले दम पर चुनाव मैदान में उतरने का फैसला लिया है। बीजेपी के खिलाफ मोर्चाबंदी कर रही कांग्रेस पश्चिम बंगाल के अलावा भी कई राज्यों में गठबंधन करने में नाकाम रही है। रविवार शाम बंद कमरे में हुई पार्टी की बैठक के बाद प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष सोमेन मित्रा ने कहा कि पार्टी ने तय किया है कि वो अपने सम्मान के साथ समझौता करके कोई तालमेल या गठबंधन नहीं चाहती।
बीजेपी के नेता और केंद्रीय मंत्री अरुण जेटली ने विपक्ष पर तीखा हमला करते हुए कहा कि उनका गठजोड़ महामिलावट गठबंधन है और ये देश की राजनीति के लिए खतरनाक है। कथित महागठबंधन की आंतरिक कलह का उल्लेख करते हुए उन्होंने कहा कि देश विकास के जिस मुहाने पर खड़ा है, वहाँ वो चंद महीनों वाली मिलीजुली सरकारें झेलने की स्थिति में नहीं है। अरुण जेटली के मुताबिक विकास की यही गति रही तो अगले दस साल में भारत विश्व में बड़ी आर्थिक शक्ति बन जाएगा, लेकिन स्थायी और मज़बूत सरकार में ही संभव है। वित्त मंत्री ने भरोसा जताया कि लोग महामिलावट गठबंधन के बजाय एक स्थायी सरकार को चुनकर आगामी आम चुनाव में सही फैसला करेंगे। अरुण जेटली ने एजेंडा 2019 पर अपने सातवें ब्लॉग में कहा कि अलग अलग नेताओं और राजनीतिक दलों की विचारधाराओं वाला महामिलावट गठबंधन केवल राजनीतिक अस्थिरता का वादा कर सकता है। 15 मार्च को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक वीडियो जारी करके मैं भी चौकीदार मुहिम की शुरुआत की थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था कि जो भी व्यक्ति भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ रहा है, वो चौकीदार है और इसी क्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ साथ बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह, रेल मंत्री पीयूष गोयल, स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा और कई अन्य नेताओं ने अपने नाम के आगे चौकीदार लगाया है। उन्होंने मैं भी चौकीदार और चौकीदार फिर से हैशटैग के साथ पोस्ट किया है। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले सरकार की ओर से देश का पहला लोकपाल नियुक्त किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष देश के पहले लोकपाल हो सकते हैं। जस्टिस घोष सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज रह चुके हैं। वो आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी रहे हैं। वो अपने फैसलों में मानवाधिकारों की रक्षा की बात बार बार करते थे। जस्टिस घोष को मानवाधिकार कानूनों पर उनकी बेहतरीन समझ और विशेषज्ञता के लिए जाना जाता है। वह एनएचआरसी के सदस्य भी हैं। बात खेलों की, अबू धाबी में हो रहे स्पेशल ओलंपिक विश्व खेल में भारत का शानदार प्रदर्शन जारी है। कल भी भारतीय एथलीटों ने देश के लिए पदक जीतने का सिलसिला जारी रखा। भारत ने 55 स्वर्ण समेत एक सौ छियासठ पदक जीते हैं। ये पदक रोलर स्केटर्स, तैराकी और पावर लिफ्टिंग में जीते हैं। वहीं भारतीय महिला फुटबॉल टीम ने शानदार प्रदर्शन को जारी रखते हुए श्रीलंका को पाँच शून्य से करारी शिकस्त देकर सैफ कप के सेमीफाइनल में जगह बना ली है। इस जीत से भारतीय टीम ग्रुप बी में शीर्ष पर रही। सेमीफाइनल में भारत का सामना ग्रुप ए में दूसरे स्थान पर रहे बांग्लादेश से होगा, जबकि एक अन्य सेमीफाइनल में श्रीलंका की टीम नेपाल से भिड़ेगी। और इसी के साथ फ़िलहाल सुबह नौ बजे की खबरों में मेरे साथ इतना ही। ब्रेक के बाद आप आगे देख सकते हैं सारा जहाँ। नमस्कार।